हम सभी के जीवन का कोई ना कोई एक लक्ष्य होता है और किसी भी लक्ष्य को प्राप्त करने का सबसे आसान तरीका निरंतर और लगातार अभ्यास करना होता है। अतः एक लक्ष्य निर्धारित करें, उसे प्राप्त करने की पूरी चेष्टा और ईमानदारी से प्रयास करें, निश्चित ही सफलता मिलेगी और वह सफलता बहुत ही सुकून देगी। कहीं ना कहीं आपने एक लाइन सुनी होगी कि असफलता का अर्थ है कि सफलता का प्रयास पूरे मन से नहीं किया गया। वास्तव में बहुत ही सत्य है, लेकिन मेरा मानना होता है कि असफलता के लिए कहीं ना कहीं लक्ष्य भी बहुत ही बड़ा जिम्मेदार शब्द होता है। आपने अगर लक्ष्य निर्धारित नहीं किया है, आपने किसी एक गोल को फिक्स नहीं किया है, तो आप वहाँ तक पहुँच पाना, मतलब उस शब्द को, उस सफलता के शब्द को प्राप्त करना आपके लिए बहुत ही मुश्किल है। अतः लक्ष्य निर्धारित करना, लक्ष्य को सही तरह से प्लान करना और उस तक पहुँचना, ये हमारे जीवन का सबसे बड़ा अचीवमेंट होता है। Target with Alok online institute के इस लक्ष्य पर ही केंद्रित UPTET उत्तर प्रदेश पात्रता परीक्षा के इस ऑनलाइन बैच में मैं Sandeep Tiwari आप सभी का स्वागत करता हूँ। संस्थान के पब्लिक प्लेटफॉर्म पर इस बैच से संबंधित गतिविधियों को आपने पिछले कुछ दिनों में देखा होगा। संस्थान के और लगातार प्रयास जो विगत कई वर्षों में कई सारे कीर्तिमान स्थापित किए हैं, उसको आपने अनुभव किया होगा या किसी से सुना होगा। आप संस्थान की इन गतिविधियों में हम सभी के छोटे-छोटे प्रयासों के तहत आप में से बहुत सारे लोग शिक्षक पद पर चयनित भी हुए हैं और प्रदेश के तमाम सारे विद्यालयों में रह करके अध्यापन का कार्य कर रहे हैं। मैं उन सभी को बधाई देता हूं, उन सभी के अच्छे और बेहतर भविष्य की कामना करता हूँ। जैसा कि आप सभी मुझसे गणित विषय के माध्यम से जुड़ते आए हैं, संस्थान के द्वारा आयोजित की गई तमाम सारी बैचेस में या लगभग लगभग सभी बैचेस में मैं गणित विषय के साथ आपके साथ रहता हूं। मैं गणित को आपको समझाने की कोशिश करता हूं, गणित की उन टेक्निकलिटीज को बताने की कोशिश करता हूं जो कि आपकी परीक्षा के लिए आवश्यक है, चाहे वो किसी भी प्रकार की परीक्षा हो। जब हम लोग किसी एक पर्टिकुलर परीक्षा को केंद्रित करते हैं, जैसा कि संस्थान ने इस समय शिक्षक पात्रता परीक्षा को केंद्रित किया है, जो कि UPTET की एक आ, की परीक्षा है, जो लगभग लगभग मैंने आपसे कहा कि सबसे बड़ी परीक्षा है, इसमें बहुत सारे अभ्यर्थी शामिल होते हैं। तो वास्तव में इस परीक्षा की टेक्निकलिटी भी उसी हिसाब से बढ़ जाती है। इसको भी पास करने का जो एक अप्रोच होता है, जो पास करने का एक प्रकार का चैलेंज होता है, वो ऑटोमेटिकली बढ़ जाता है, क्योंकि इसमें अभ्यर्थी बहुत ज़्यादा होते हैं। तो हम सभी को एक सही स्ट्रैटेजी के तहत इस परीक्षा को प्लान करना होता है। मैं उस परीक्षा के ऊपर जितनी भी संभव टेक्निकलिटीज हो सकती हैं, जो संस्थान आपको ऑफर करने जा रहा है, जो संस्थान आपको प्रोवाइड करने के लिए कमिट किया हुआ है, उन सभी के संबंध में इस सेशन को आज ऑर्गेनाइज कर रहा हूं। मैं आज इस सेशन के माध्यम से बैच की संबंधित जितनी भी रूपरेखा हो सकती है, बैच से संबंधित जितनी भी प्लानिंग हो सकती है, वो बैच से संबंधित भी हो सकती है और मेरे विषय से भी संबंधित भी हो सकती है। मैं सबकी एक डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करूंगा और आशा करता हूं कि मेरी द्वारा दी गई सभी जानकारियां आपको अच्छी तरह से समझ में भी आएगी। मैं पहली चीज आपको इन्फॉर्मेशन दे दूं कि इस बैच, इस सेशन के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि क्लासेस हमारी किस प्रकार से और कब से ऑर्गेनाइज्ड होंगी, पहला जो हमारा कॉन्सेप्ट है। दूसरा, हम कोर्स के बारे में भी आपको इन्फॉर्मेशन देंगे, जो कि बिगिनर्स हैं, जो पहली बार UPTET की परीक्षा में शामिल होने जा रहे हैं, उनको ये भी जानकारी होनी चाहिए कि कौन-कौन सा विषय यहाँ पर पूछा जाता है, किन-किन फेजेस में परीक्षा होती है, क्या सिस्टम होता है, क्या अप्रोच होता है, इसको भी जानने की आपको आवश्यकता है।
हम लोग सिलेबस पाठ्यक्रम को उन्हीं से केंद्रित करके यहाँ पर कंटिन्यू करेंगे। हमारी प्लानिंग क्या होगी, आपसे हम किस प्रकार से इनरोल्ड होंगे, आप हमारे साथ किस प्रकार से अटैच्ड होंगे, इसका पूरा एक जो विवरण होना चाहिए उसको भी लेकर के मैं इस पूरे सेशन के माध्यम से आपको एक्सप्लेन करूँगा। आप कैसे हमारे संस्थान से जुड़े, कैसे हमारी बैचेस को ज्वाइन करें, उसकी प्रक्रिया भी मैं आपको अच्छी तरीके से समझाने की कोशिश करूँगा। हम जुड़ने के बाद, जब से ही आप हमसे जुड़ते हैं, हम आपको क्या प्रोवाइड करेंगे, हम आपको किस प्रकार से कंटेंट प्रोवाइड करेंगे, किस प्रकार का पाठ्यक्रम प्रोवाइड करेंगे, हमारी पढ़ाने की शैली, स्ट्रैटेजी क्या होगी, वो सब कुछ हम लोग यहाँ पर जो भी प्रोवाइड करेंगे मैं आपको यहाँ पर बताऊँगा। जब आप हमारे बैचेस में हमारे स्टूडेंट की तरह जुड़ेंगे तो आपसे हमारी उम्मीदें, या हम कह सकते हैं कि आप जो भी आप आपके प्रति, या हम ऐसे कह सकते हैं हमारे प्रति आपकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए, उसको लेकर के मैं भी आपको एक्सप्लेन करूँगा। क्योंकि एज ए टीचर मैं भी उम्मीद करूँगा कि आप भी उसी प्रकार से बिहेव करें या उसी प्रकार से परफॉर्म करें जैसा कि हम लोग चाहते हैं। क्योंकि आपको पता है कि यह जो बैच है वो पूरी तरह से यूपी टेट, मतलब Uttar Pradesh teachers eligibility test के ऊपर बेस्ड है और यह दोनों पेपर को कवर करेगी, मतलब paper one and paper two, अर्थात जो कि एक कक्षा एक से लेकर पांच तक मतलब प्राइमरी लेवल, या कक्षा छह से लेकर आठ तक मतलब जूनियर या मिडिल लेवल के लिए पूरी तरह से केंद्रित है। आप अगर ध्यान से समझेंगे, जैसा कि हो सकता है कुछ ने, जैसे आप कोई भी परीक्षा के लिए अगर हम प्लानिंग करते हैं तो पुरानी चीज़ों को हम लोग रीड करते हैं, उसके बारे में खुद को मतलब उस चीज़ से इन्वॉल्व करते हैं, उससे अपने आप को रिलेट करते हैं। तो आपने पुराने प्रश्न पत्रों को भी देखा होगा, परीक्षा का पैटर्न समझा होगा। हालाँकि हम इन सब चीज़ से बिल्कुल आपको ऐसा नहीं कि दूरी बनाकर रखेंगे, हम उस चीज़ से आपको रिलेट कराने की कोशिश करेंगे। लेकिन फिर भी आप जहाँ तक अनुभव किए हैं, आपने प्रश्न पत्रों के माध्यम से इस चीज़ को अनुभव किया होगा कि जो परीक्षा का पैटर्न है वो इतना आसान नहीं रह गया। जैसा कि मैं शुरू में बता रहा हूँ कि क्रिटिकलिटी इसकी बढ़ गई है। उस क्रिटिकलिटी को कैसे फेस किया जाएगा, क्या चैलेंजेस हमारे पास होंगे, ये सब मैं बताऊँगा। इसके पहले मैं आपको सबसे पहले एक महत्वपूर्ण सूचना दूँगा कि आप सभी संस्थान के द्वारा एक ऑथेंटिक टेलीग्राम ग्रुप बनाया गया है, जो कि वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आप वहाँ पर जाकर के उसे निःशुल्क ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर बहुत सारी सूचनाएँ, बहुत सारी जानकारी जो इस बैच को लेकर के है, इस सिस्टम को लेकर के है, इस कंसेप्ट को लेकर के, इस पढ़ाई लिखाई की जो भी प्रॉपर रूपरेखा है वो आपको वहाँ पर निःशुल्क मिलती रहेगी। अगर आप हमसे हमारे पेड ग्रुप में जुड़ते हैं तो अच्छी बात है, नहीं भी जुड़ते हैं तब भी आप बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन वहाँ से गैदर कर सकते हैं। तो मैं आप सभी को सजेस्ट करूँगा आप नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का ग्रुप जरूर ज्वाइन करें। उस ग्रुप को ज्वाइन करने के बाद आप सभी चीजों से या हमसे पूरी तरह से एक, एक वे में रिलेट हो सकते हैं, हमसे जुड़ सकते हैं। आगे मैं आपको समझाऊँगा कि हमारे क्लास का सिस्टम क्या है। क्लासेस जैसा कि आपको बताई गई थी कि क्लासेस हम लोग 9 तारीख से प्लान किए थे। नाइन्थ आप नाइन्थ ऑफ फेब से हमने क्लासेस को चलाने के लिए प्लानिंग की थी और उसी गतिविधियों में हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। नाइन्थ ऑफ फेब से आपकी बैचेस के प्रति इनरोलमेंट हमारा स्टार्ट हो जाएगा। इसलिए संस्थान ने अभी आज से तीन दिन के लिए फॉर थ्री डेज एडमिशन को फिर से ओपन किया है। आप अभी भी संस्थान के कुछ ऑथेंटिक नंबर हैं जो मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, उस पर कांटेक्ट करके आप किसी भी क्वेरी के प्रति खुद का, खुद को प्रॉपर वे में कम्युनिकेट खुद से कर सकते हैं, मतलब वहां पे जो रिप्रेजेंटेटिव होंगे और अपनी उन क्वेरीज का निराकरण कर सकते हैं, अपनी उन दुविधाओं का निराकरण कर सकते हैं। आपके पास कुछ कॉलिंग नंबर्स भी हम लोग यहाँ पर ऑफर करते हैं और साथ-साथ हम ऑथेंटिक WhatsApp नंबर देते हैं जिससे कि आप बैच में जुड़ सकते हैं। जो तीन दिन के लिए इस एंट्रीज को ओपन किया गया है, इसमें एक नंबर आपको WhatsApp प्रोवाइड किया जाता है जो हम लोग अपने इस पब्लिक प्लेटफॉर्म की वीडियो के माध्यम से आपको प्रोवाइड करते हैं। ये नंबर आप नोट कर लीजिएगा, nine double zero nine double zero five eight one five eight four nine, nine double zero, आप ध्यान से देखिएगा, five eight one five eight four nine. इस पे आपको अपने मोबाइल को इस नंबर, मोबाइल पे इस नंबर को सेव करना है कॉन्टैक्ट लिस्ट में। WhatsApp पे जाकर के एंट्री फॉर UPTET 2021 आपको मैसेज करना है। संस्थान के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं जो इस नंबर को ऑपरेट करते हैं वो आपसे तुरंत संपर्क करेंगे। हो सकता है थोड़ा सा विलंब हो, उतने के लिए आपको धैर्य रखना पड़ेगा। हो सकता है दो चार घंटे लग जाएं, एक दिन लग जाए, लेकिन जल्दी से जल्दी आपको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी और जल्दी से जल्दी आपको बैचेस में जोड़ा जाएगा, यह प्रक्रिया परफॉर्म की जाएगी। इस दौरान आपको होने वाली किसी भी कंफ्यूजन के लिए आप लोग सीधा हमारे इन कुछ ऑथेंटिक संस्थान के नंबर हैं, इन नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। आपको कुछ सीरीज में नंबर्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं जिसमें फर्क केवल देखिए एंड में one two three four and five का है, मतलब स्टार्टिंग के डिजिट सब में सेम है, nine zero seven six six zero five seven five one, वही सेम टू सेम सबके साथ है, बस एंड में टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है, सिक्स है और फाइव है, सिक्स है। आप इन नंबर्स पर आपको जो भी कंफ्यूजन्स आते हैं बैच में जुड़ने के प्रति, कोर्स को समझने के प्रति, संस्थान की गतिविधियों के प्रति, आप इन नंबर पर संपर्क कर सकते हैं और इनके माध्यम से आप चीज़ों से जुड़ सकते हैं। ये हमने आपको एक इन्फॉर्मेशन दी। मैंने आपको ये बताने की कोशिश करी कि अभी तीन दिन के लिए एंट्रीज ओपन है। इन तीन दिन में आप अभी भी हमारे संस्थान के इस बैच में, जो कि यूपी टेट, टेट का बैच है, इसमें आप लोग पूरी तरह से जुड़ सकते हैं। आपको ये पता होना चाहिए कि हर कोर्स की अपनी एक अलग प्रकार की टेक्निकलिटी होती है। उसी प्रकार से टेट की भी अपनी एक प्रकार की अलग टेक्निकलिटी है। यहाँ पर सही रूप में आप पहली चीज अपने आप को फिक्स करिए, अपने आप को निर्धारित करिए कि हम योग्य हैं। हम पहली चीज योग्य से भी पहले हम एलिजिबल हैं, फिर हम खुद को फिक्स कर लेके रखे हैं, फिक्स कर चुके हैं कि हम योग्य हैं, हम इस लायक हैं, हम इस परीक्षा को क्रैक कर सकते हैं, तो आपको उस प्लानिंग में पार्टिसिपेट होना पड़ेगा। निरंतरता अगर आप बना के रखते हैं, धैर्य आप बना के रखते हैं, तो आप वास्तव, वास्तव में जो आपने उस एम को निर्धारित किया है, जो आपने लक्ष्य को निर्धारित किया, उसको जरूर प्राप्त करेंगे। मैं बात करूंगा यहाँ पर थोड़ा सा इस कंटेंट के बारे में जो कि इस परीक्षा को लेकर के है। परीक्षा के जैसा मैंने बताया, इसके दो पेपर होंगे, paper one and paper two. Paper one and paper two. Paper one जो होगा पेपर वन जो होगा वो प्राइमरी लेवल का होगा, जिसमें कक्षा एक से लेकर पाँच तक के सिलेबस को रखा गया है। कक्षा एक से पाँच तक की ज्वाइनिंग के लिए ये पेपर आयोजित किए जाते हैं। कक्षा छः से लेकर के, कक्षा छः से लेकर के कक्षा आठ तक के लिए आपको पेपर टू पार्टिसिपेट करना पड़ता है। आप पेपर वन को तो चलिए मान लेते हैं थोड़ा बहुत हल्का होता है, लेकिन पेपर टू की जो टेक्निकलिटी है वो सभी विषयों की मैं बता रहा हूँ, इवन मैथ्स की नहीं बता रहा हूँ, सभी विषयों की बहुत ही हाई होती है। आप जो हमको ऑथेंटिक सिलेबस प्रोवाइड किया जाता है, उस ऑथेंटिक सिलेबस के बहुत इधर उधर की चीजें हमारी परीक्षाओं में हमसे पूछी जाती है। ऐसे ऐसे टर्म्स पूछे जाते हैं जो कहीं भी सिलेबस का हिस्सा नहीं होते हैं। यहाँ पर एक अनुभवी व्यक्ति, एक अनुभवी अध्यापक, एक अनुभवी सिस्टम ही आपको इन सही तरह से गाइड कर सकता है, सही तरह से आपको उस लेवल तक पहुंचा सकता है कि उस परीक्षा को आप क्रैक कर सके। आप सही डायरेक्शन में हैं, मैं इस बात का आपको कमिट करता हूं। हम लोग जब बैचेस प्लान करते हैं, हम लोग रोज नहीं प्लान करते हैं। जैसा कि आप तमाम पब्लिक प्लेटफॉर्म पर देखते हैं कि तमाम सारी बैचेस डेली की डेली अपडेट की जाती हैं, बनाई जाती हैं, शुरू की जाती है, जोड़ा जाता है, पढ़ाया जाता है, लेकिन हम उस प्रक्रिया में काम नहीं करते हैं। हम लोग बहुत ही सीमित तौर पर बैचेस लाते हैं, वही लाते हैं जिसके लिए हम पहले से प्लान करते हैं, उसके लिए एक होमवर्क करते हैं। उस प्लानिंग, उस स्ट्रेटजी को प्रॉपर अंजाम देने की अगर हम कंडीशन में होते हैं, तब हम उस चीज़ को सही तरह से आपके सामने प्रेजेंट करते हैं और पूरी तरह से निर्वाह करने की कोशिश करते हैं। हमें पता है कि अच्छाइयाँ, बुराइयाँ, कमियाँ सबके अंदर होती है, लेकिन हम अच्छा करते हैं, इस बात को हम जानते हैं और आप सभी इस बात को हमको सराहते भी हैं। मैं अब बात करता हूं थोड़ा सा कंटेंट के बारे में, सिलेबस के बारे में। आइए हम लोग सिलेबस को समझें जो हमारा पाठ्यक्रम है। आप देखिए इस प्रकार से, जैसे हमने कहा पाठ्यक्रम आपका दो हिस्सों में बटा है, प्राइमरी और मिडिल लेवल का, जूनियर लेवल का। प्राइमरी जो कक्षा एक से लेकर के पांच तक के हैं, इसमें अगर आप देखेंगे तो कुल पांच विषय हैं। पांच विषय आपके पास है टोटल। तीस तीस नंबर का प्रत्येक विषय है, कुल 150 नंबर, 150 क्वेश्चन का पेपर होना है। 150 मिनट मिलेंगे आपको इस पेपर के लिए। अब इस 150 नंबर के पेपर में अगर आप विषयों की बात करिए तो देखिए सबसे पहले चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडोलॉजी है। लैंग्वेज में आपको सबसे पहले एक विषय अलग से हिंदी पढ़ना ही पढ़ना है जो सबके लिए कॉमन होगा। इसके बाद ऑप्शनल कुछ विषय है जैसे इंग्लिश एंड संस्कृत या उर्दू के रूप में है। गणित आप सबके लिए अनिवार्य है, सबको पढ़ना है एक से लेकर पांच तक के विषय में। इन्वायरमेंट या पर्यावरण अध्ययन जिसको आप कह सकते हो सबके लिए अनिवार्य। तो मतलब तीस तीस नंबर के सभी इन विषयों में से आप संपूर्ण अंक अर्जित कर सकने की स्थिति में होते हैं, लेकिन हमने 130 प्लस अंक का लक्ष्य निर्धारित किया है। हमने प्लान किया, हम उस तरह की बात नहीं करेंगे कि हम आपको 150 में से 160 नंबर दिलवा दें। हम बात करेंगे जो जेन्युइन है, जो पॉसिबल है। हमने 130 प्लस अंक को फिक्स किया है आपके लिए। मुझे पूरी उम्मीद है कि 130 के ऊपर ही करेंगे, उससे कम नहीं करेंगे। अगर आप सही तरह से सही प्लानिंग के साथ काम करते तो 130 अंक आपके होंगे, इस बात को मानकर चलिएगा आप सभी।
अब अगर मैं बात अपने विषय की करूँगा तो गणित के सिलेबस की टेक्निकलिटी मैं इसके साथ ही समझाऊँगा। पहले मैं प्राइमरी की बात करूँगा, इसके बाद मैं जूनियर बेसिस पर आऊँगा। प्राइमरी के जो कंटेंट्स हैं, कहीं ना कहीं आपको बेस आपकी जो है आ, मतलब आपके लेवल को इंप्रूव करेगी। अगर आप एक सही तरह से प्राइमरी और जूनियर दोनों प्लान करके रखे हैं, जो प्राइमरी का कंटेंट है वो कहीं ना कहीं जूनियर से जाके रिलेट करेगा, लेकिन इसका लेवल उसके लेवल में बहुत अंतर है, जमीन आसमान का अंतर है। हाँ, यहाँ से शुरुआत की जा सकती है, लेकिन डेप्थ तक पहुँचना है तो उसके लेवल तक जाना है। कंटेंट में भी वेरिएशन है, मतलब आप ऐसे कह सकते हैं जो इनका पाठ्यक्रम है उसमें भी डिफरेंसेस हैं। अगर आप कक्षा एक से पांच के किसी भी कक्षा में अध्यापक बनते हैं तो जरूरी नहीं आपको गणित पढ़ाना ही भी हो, लेकिन फिर भी आपको इस समय कंपटीशन में गणित फेस करना पड़ रहा है। इसका मतलब गणित का उपयोग केवल और केवल कैलकुलेशन पर्पज से नहीं है, गणित का उपयोग व्यवहारिक पर्पज में भी है। डेली लाइफ में प्रत्येक टर्म जो कि हमसे संबंधित होता है, जिस कार्य को हम परफॉर्म करते हैं, हर एक एक्टिविटी लगभग लगभग कैलकुलेशन पर बेस्ड होती है। इसलिए बताया जाता है कि दुनिया की किसी भी समस्या को हल करने के लिए गणित की आवश्यकता होती है, मैथ की रिक्वायरमेंट होती है। मतलब कोई भी प्रॉब्लम आपको हल करना है, कोई भी प्रॉब्लम को फेस करना है, उसको सॉल्व करना है, उसका एक रिस्पॉन्स लेना है, तो जाहिर सी बात आपको गणित की जरूरत पड़ेगी। गणित का अर्थ ही हो गया कि हम लोग किसी भी सिचुएशन को एक स्ट्रक्चर के रूप में फ्रेम करें, अर्थात हम कोई ना कोई एक समीकरण डेवलप करें। समीकरण जब बनाते हैं तो समीकरण को बनाने के लिए, मतलब आप समझने की कोशिश कीजिएगा, प्रॉब्लम को हल करना, गणनाएँ परफॉर्म करना, यही गणित का उपयोग है। मतलब आप गणित के माध्यम से प्रॉब्लम को फ्रेम करते हैं, मतलब समीकरण बनाते हैं। समीकरण को भी बनाने के लिए हमें दो चीजों की आवश्यकता पड़ती है, अंकों की आवश्यकता पड़ती है और चिन्हों की आवश्यकता पड़ती है। अब इन अंकों और चिन्हों को कंबाइन फ्रेम में इस समीकरण को अगर हम हल कर पाएं, इसको कैलकुलेट कर पाएं, तो यही हमारा एक गणित है। हम इस प्रकार की गणनाओं को परफॉर्म कर पाएं। अर्थात आप ऐसे समझने की कोशिश करिए, जनरल हमें अगर दो तीन प्र, तीन प्रकार की मुख्यतः संख्याएँ हमको फेस करने को मिलेगी। आप देखोगे तो कभी आपको पूर्णांक नजर आएगा, कभी आपको दशमलव मिलेगा, कभी आपको भिन्न मिलेगा, दशमलव मिलेगा, कभी आपको भिन्न मिलेगा। चिन्हों की बात करें तो कभी जोड़ मिलेगा, घटाव मिलेगा, गुणे मिलेगा, भाग मिलेगा। इस प्रकार से हमें यहाँ पर बेसिक छोटे-छोटे यहाँ पर सिंबल्स मिलेंगे, जिनको हमें मिला करके कैलकुलेट करना है, गणना के अंतर्गत लाना है। मैं आपको इस बात का कमिट करता हूँ कि अगर आप छोटी-छोटी इन कैलकुलेशंस को परफॉर्म कर लेते हैं जो आपको डेली लाइफ में फेस करनी होती है, जैसे कि आप किसी दुकान पर जाएँ, कुछ सामान खरीदें, आप उसे एक बड़ा नोट दें और वह आपको कितना रिटर्न करे, आप उसको अगर एडजस्ट कर पा रहे हैं, घर में किसी भी प्रकार की एक्टिविटी के लिए टाइम का मैनेजमेंट आप प्रॉपर कर पा रहे हैं, अगर आप बिल्कुल भी गणित नहीं जानते और इतनी चीजों में अपने आप को रिलेट कर सकते हैं, तो आप ये मान कर चलिएगा इस सेशन के दौरान जब भी जो गणित आपको फेस करने को मिलेगी, आप बहुत ही आसानी से, बहुत ही आराम से उसको परफॉर्म कर पाएँगे। मैं पाठ्यक्रम की बात करता हूं। जैसा कि मैंने एक बात आपको बताया कि जो पाठ्यक्रम है जो आपको ऑथेंटिक रूप से आयोग के द्वारा दिया जाता है, मैं और सभी इस चीज को अनुभव करते हैं कि यहीं से नहीं होता है, हम सभी के एक्सपीरियंस से ये कैलकुलेशंस परफॉर्म हो पाती है, हम लोग यहाँ पर एग्जाम में इसको ट्रैक कर पाते हैं, क्योंकि बहुत कुछ जो नहीं लिखा होगा वो परीक्षा में आएगा, बहुत कुछ जो यहाँ लिखा होगा वो परीक्षा में नहीं आएगा। मतलब हमें दोनों चीजें जानने की आवश्यकता है कि पढ़ना क्या है और नहीं क्या पढ़ना है। दोनों चीजें हम समझ करके अगर बैलेंस करेंगे तभी जाकर के हम चीजों को परफॉर्म कर पाएंगे, सही तरह से हम इस कंपटीशन को बीट कर पाएंगे। आपको मैंने यहाँ पर कंबाइंड सिलेबस तो समझा दिया कि आपको 150 नंबर के लिए फेस करना पड़ेगा इस परीक्षा को। अगर बात मैं मैथ की करूं तो शुरुआत यहाँ पर आपके ऑथेंटिक आयोग के सिलेबस के माध्यम से आपको जोड़ घटाना गुणा भाग पर आधारित जितने भी प्रश्न होते हैं, मतलब जो बेसिक कैलकुलेशन बेस्ड प्रोसेस है उनको आपको फेस करना होगा। इसी के साथ साथ केवल आपके सिलेबस में एलसीएम लिखा हुआ है, लासापा जिसको कहते हैं, लेकिन मैं यहीं पर साथ साथ आपके लिख देता हूं एचसीएफ भी। एलसीएम के साथ साथ एचसीएफ मतलब इसको मासापा भी लिख दूं तो भी आपके सिलेबस का ही पार्ट रहेगा, वो आपके साथ मैंने जोड़ दिया, मुझे पढ़ाना है, इस बात को आप मानकर चलिएगा। इसके आगे मैं पढ़ूंगा दशमलव पर आधारित जो हमने वहां पर कैलकुलेशन किया, मैं वहीं जब पढ़ाऊंगा जोड़ घटाव गुणा भाग तो मैं वहीं पर दशमलव भी इन्वॉल्व करा दूंगा, वहीं पर मैं भिन्न भी इन्वॉल्व कर दूंगा। मतलब आपको आगे बढ़ने की आवश्यकता नहीं होगी, मतलब इसको अलग तरह से यहाँ पर एक टर्म नहीं मान के मानने की जरूरत होगी। अर्थमेटिक हम लोग यहाँ पर जनरली किसी गणित को पढ़ते हैं कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो हम दो पार्ट्स में इसको बेसिक, अ, कन्वर्ट कर देते हैं, एक अंगणित दूसरा एडवांस। अंगणित की अगर हम बात करें जो हमारे कंपटीशन के लेवल की होती है, जिसकी शुरुआत हम लोग जनरली परसेंटेज से करते हैं। यह परसेंटेज मैं आपको इस तरह से पढ़ाऊंगा कि इससे ही संबंधित कुछ नए-नए चैप्टर जैसे कि लाभ और हानि हुआ, छूट हुआ, साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज हुआ, जबकि लिखा भले नहीं है लेकिन चक्रवृद्धि ब्याज के भी प्रश्न पूछे गए हैं। ये सब कुछ आपको केवल परसेंटेज से ही कवर हो जाएगा, आपको नया कुछ करने की जरूरत नहीं है। जो इस समय करंट बैचेस में पढ़ रहे हैं इस बात को जानते हैं, इस बात को समझते हैं कि एक ही कॉन्सेप्ट से हम लोगों ने लगभग कई सारे चैप्टर्स को एक साथ कवर कर लिया है, उसके लिए हमें किसी भी नए नियम को पढ़ने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। कुछ हम एडवांस मैथमेटिक्स के पार्ट जैसे ज्यामिति, ज्योमेट्री की हम बात करें। ज्योमेट्री मतलब आप समझ रहे हैं ना, ऐसे देखा जाए तो ज्योमेट्री का अर्थ हम दो प्रकार से पढ़ते हैं, एक टू डायमेंशनल भी पढ़ते हैं, एक थ्री डायमेंशनल भी पढ़ते हैं। लेकिन हमारे पाठ्यक्रम में टू डायमेंशनल सरफेस के अंतर्गत जो भी मेजरमेंट्स परफॉर्म होते हैं उनके ऊपर वर्क किया जाता है। जनरली अगर मैं बात ज्योमेट्री की करूं तो ज्योमेट्री जनरली देखिए ध्यान से, इसको हम जियो प्लस मिट्रियान दो शब्दों में ब्रेक कर सकते हैं। जियो का अर्थ आपको पता है कि अर्थ ही होता है, मतलब पृथ्वी होती है, मिट्रियान का अर्थ होता है मेजरमेंट, मतलब पृथ्वी या पृथ्वी से संबंधित जो भी टर्म या वैल्यूज ऑब्जेक्ट्स जो सरफेसेस पर संभव हैं उन सभी के मेजरमेंट को हम इस ज्यामिति के अंतर्गत डन करते हैं। इसको यूक्लिड एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने प्रोवाइड किया था इस कॉन्सेप्ट को, so he was called the father of the geometry. उन्होंने हमें कहा कि हम पृथ्वी और पृथ्वी के अंतर्गत जितनी भी आकृतियां हैं, उन सभी का अध्ययन ज्यामिति के अंतर्गत कर सकते हैं। और ज्यामिति अर्थात इस प्रकार के किसी भी मेजरमेंट्स को परफॉर्म करने के लिए हमें मुख्यतः तीन चीजों की आवश्यकता होगी। एक तो बिंदु, जिसको हम पॉइंट कहेंगे, बिंदु को बिंदु से मिलाएँगे तो रेखा होगी, लाइन होगी। रेखा को रेखा से ज्वाइन करेंगे तो कोण बनेगा। मतलब इस प्रकार के जितने भी प्रोसेस है, कोई भी फिगर बनेगा, मुख्यतः इन तीन चीजों को जरूर अपने साथ कवर करेगा। जब हम लोग इसको पढ़ने लगेंगे तो डिटेल से सारी बातें सीखेंगे और पॉइंट टू पॉइंट जितनी आवश्यकता है उतना हम आपको सिखाते जाएँगे। वृत्त ये भी प्लेन ही फिगर होता है, बट सीधी नहीं कर्व रेखाओं से बना होता है। वृत्त दो जगहों पर मैं आपको पढ़ाऊँगा, एक तो क्षेत्रमिति में भी पढ़ाऊँगा, दूसरा मैं ज्यामिति में भी पढ़ाऊँगा, जहां जहां इसकी आवश्यकता यहां पर एक्चुअल रूप से आपको दिखेगी। रुपया कुछ ऐसे टर्म है जो मनी के रूप में होते हैं। मनी से संबंधित जितने भी जानकारियां हो सकती हैं, मनी का इंटर कन्वर्जन, एक फेज से दूसरे फेज में जाना, आपस में जो उनसे रिलेट करते हुए कैलकुलेशंस परफॉर्म हो सके उनकी बात करना, ये सब कुछ हम मनी पे बात करेंगे। मेजरमेंट्स की अगर हम बात करें, माप की, जो कि आपकी आ, चाहे टाइम से रिलेट करता हो, चाहे भारी वेट से रिलेट करता हो, कैपेसिटी क्षमता से रिलेट करता हो, लंबाई से रिलेट करता हो, जितने भी मेजरमेंट संभव हैं जो हमको एक प्रकार से एक मात्रक के रूप में देखने को मिलते हैं, वो सभी का सभी आपके पाठ्यक्रम का हिस्सा है, जिनसे संबंधित प्रश्न आपके प्राइमरी लेवल की परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। परिमाप पर आधारित प्रश्नों की बात किया जाए तो हम इसको मेंसुरेशन का पार्ट मानते हैं, मेंसुरेशन का पार्ट मानते हैं, लेकिन मेंसुरेशन बड़ी परीक्षाओं में, जैसे अगर आप यही पेपर टू में जब जाएँगे तो आपको वहाँ पर केवल परिमाप और एरिया की बात नहीं की जाएगी। केवल परिमाप इसने लिखा, मैं यहीं पर एरिया भी लिख देता हूं, क्षेत्रफल। जब परिमाप कोई पढ़ाएगा तो एरिया मतलब क्षेत्रफल तो उसको पढ़ाना ही पढ़ाना है। अर्थात त्रिभुज पढ़ें, वृत्त पढ़ें, चतुर्भुज सभी प्रकार के पढ़ें, अर्थात आयत, वर्ग, समांतर चतुर्भुज, समलंब चतुर्भुज, जितने भी प्रकार के चतुर्भुज अर्थात टू डायमेंशनल फिगर होते हैं, उन सभी फिगर के परिमाप और उनकी जो है अंडर रीजन एरिया, इनका मेजरमेंट हम लोग यहाँ पर मेंसुरेशन अर्थात क्षेत्रमिति के अंतर्गत यहाँ पर कवर करेंगे। ये हमारे पाठ्यक्रम का हिस्सा रहेगा। कैलेंडर जो जनरली रीजनिंग का पार्ट होता है, इसके लिए मैं रवि सर को बोलूँगा कि वो आपकी बैच में इस टॉपिक को जरूर कंप्लीट कराएँगे। सांख्यिकी हमारा हिस्सा रहेगा, स्टैटिस्टिक्स जो हम आपको इसके अंतर्गत जो मुख्य चीज पूछी जाती है, जो मेन चीज है, जैसे कि आप जानते हैं कि आंकड़ों को रीड करना और आंकड़ों को रीड करके उसके सेंट्रल वैल्यू अर्थात केंद्रीय मान को ज्ञात करना, जो कि मीन मतलब माध्य, मीडियन, मीडियन जो कि माध्यिका कहलाती है, माध्यिका कहलाती है, और मोड अर्थात बहुलक कहलाता है, इसको हम लोग कवर करेंगे इस टर्म टर्म के अंतर्गत। सांख्यिकी के बाद अगर हम लोग बात करें तो यह आपका देखिए आयतन भी, मैंने जैसे आपसे कहा कि कुछ सेगमेंट से पूछे जाते हैं। आयतन मतलब आप समझ गए होंगे जहाँ पर कैपेसिटी की बात की गई, जैसे इस कमरे में अगर खड़े हैं, कमरे की क्षमता क्या है, कितना एयर कंटेन कर रही है, या कोई भी अगर सॉलिड आर्टिकल बनाया गया है वस्तु तो उसमें उस धातु की कितनी मात्रा लगी हुई है, हम इसको अध्ययन करेंगे आयतन के अंतर्गत। इसमें डेंसिटी भी पढ़ा, मतलब क्यूबाइड जनरली लिखा गया जिसको हम हिंदी में घनाभ कहते हैं, लेकिन जब आप पढ़ेंगे तो आपको बेलन भी पढ़ाया जाएगा, आपको घन भी पढ़ाया जाएगा, आपको कोन भी पढ़ाया जाएगा, तो जो संबंधित इससे रिलेट करते हुए फिगर है वो सब आपकी जानकारी में आपको पढ़ाए जाएंगे। यहाँ अलग से क्षेत्रफल लिखा, मैंने शुरू में बता दिया था, जब परिमाप पढ़ाएंगे उसी दौरान ही आपको क्षेत्रफल पढ़ाएंगे। ये जो सिस्टम है जो इसने दिया है, हम इसको फॉलो, मतलब इसको यूज तो जरूर करते हैं लेकिन इसको फॉलो नहीं करते हैं। फॉलो हम अपनी स्ट्रेटजी को करते हैं, अपनी प्लानिंग को करते हैं, जो हमें जैसे पढ़ना पढ़ाना है उस प्रक्रिया को हम लोग फेस करते हैं जब हम लोग पढ़ेंगे। रेलवे या बस समय सारणी, ये जनरल बात है, जहां पर हम लोग रेलवे का जो टाइम सिस्टम होता है उसको फॉलो करते हैं। इसमें 24 घंटे का प्रयोग किया जाता है। प्रश्न पूछे जाते हैं इससे कि अगर मान लीजिए कोई ट्रेन किसी समय शुरू की चलना और कहीं पर जाके पहुंची तो उसने कितनी यात्रा में दूरी तय करी, ये यात्रा में उसने कितना समय लगाया, ये सारी चीज आपके समय पर रिलेट करती है, जहां पर 24 घंटे का प्रयोग करके चीजों को डेवलप किया जाता है। ये आपको जब मैं डेटा की प्रस्तुति और प्रतिनिधि अर्थात हम इसको डीआई आपको जब डेटा इंटरप्रिटेशन पढ़ाएंगे, वो जब मैं सांख्यिकी आपको जब मीन मीडियन पोर्ट पढ़ाऊंगा उसी दौरान मैं आपको इस टॉपिक को वहीं पर कवर करा दूंगा। इसमें क्या होगा कि एक बड़ा सा आंकड़ा होगा, उस आंकड़े से संबंधित कोई एक फिगर जैसे बार ग्राफ, डाई ग्राफ या पाई चार्ट पर इंफॉर्मेशन दी जाएंगी और उस इंफॉर्मेशन का लेवल पेपर वन और पेपर टू में अलग अलग होगा। पेपर वन में बड़े ही सामान्य लेवल का होगा जबकि पेपर टू में हाई लेवल का होगा, दोनों में पूछा जाएगा। तो जब मैं एक बार कराना शुरू करूंगा तो दोनों तरह के प्रश्नों को आपको समझाने की कोशिश करूंगा। यहां पर उस फिगर को रीड करके उनसे संबंधित जो तीन से चार प्रश्न पूछे जाएंगे या पांच प्रश्न पूछे जाएंगे उनको हम लोग कवर करेंगे। अब आते हैं हम लोग यहाँ पर कक्षा छह से लेकर के आठ तक, मतलब पेपर टू की हम लोग बात करते हैं। पेपर टू की अगर हम बात करें तो सबसे पहले पेपर टू के चैलेंज को समझने की आवश्यकता है। ये इतनी इजी नहीं है, इसको फेस करना एक बहुत बड़ा चैलेंज है और रियलिटी में चैलेंज है। तो मैं डरा नहीं रहा हूं, मैं हकीकत और फैक्ट आपको बता रहा हूं। जो लोगों ने पेपर दिया उस चीज को अनुभव करते होंगे कि पेपर का जो पैटर्न है, जो तरीका, अगर सही तरह से हम रीड करके ना जाएं, सही तरह से हम प्रॉपर स्ट्रेटजी के साथ पढ़ाई ना करके जाएं, तो हम बहुत ही प्रॉब्लम में आते हैं, बहुत ही परेशान होते हैं। अब आप इसके अंतर्गत देखेंगे तो हम लोग चार विषय को फेस कर रहे हैं। चार विषय की बात अगर किया जाए तो हम लोग 150 क्वेश्चन ही फेस कर रहे हैं, 150 नंबर ही फेस करेंगे और 150 मिनट में ही इस पेपर को भी अंजाम देंगे। इसमें भी विषयों की बात किया जाए तो चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी आपकी शिक्षण विधियों के साथ है। भाषा आपकी जो है हिंदी वही मुख्य रूप से रहेगी। लैंग्वेज में अंग्रेजी या संस्कृत आपके पास या उर्दू जो है आपके पास ऑप्शनल रहेगा। इसमें साइंस एंड मैथमेटिक्स रखा गया है। साइंस एंड मैथमेटिक्स अगर हम बात करें तो मैक्सिमम पोर्शन मतलब 30 प्रश्न, आपके 30 प्रश्न मैथ के ही रहने हैं।
तीस प्रश्न मैथ्स के रहेंगे, बाकी में आपका साइंस है और सोशल साइंस से संबंधित चीजें हैं, तो इनको हम लोग यहाँ पर उसी हिसाब से क्लासीफाई करके यहाँ पर पढ़ना प्रारंभ करेंगे। मैथ के प्रश्नों की बात अगर हम लोग करें, हम आगे आते हैं सिलेबस पर, मैथ के प्रश्नों की बात करें तो जो मैंने जैसे शुरू में आप लोगों से बताया कि बहुत कुछ ऐसा है जो कि आपको सिलेबस में दिया गया है वो नहीं पूछा जाता है, और बहुत कुछ है जो सिलेबस में नहीं दिया गया वो पूछा जाता है। ये इसकी टेक्निकलिटी है। कई सारे टॉपिक जो नहीं दिए गए हैं आपकी परीक्षा में उसके प्रश्न पूछे गए हैं, जैसे आप अनुभव करिए त्रिकोणमिति है, नहीं दिया गया है। त्रिकोणमिति के जो प्रश्न है उनका लेवल देखिए, आपसे कॉम्प्लेक्स नंबर का भी प्रश्न पूछा गया है, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का भी प्रश्न पूछा गया है, प्रोबेबिलिटी का भी प्रश्न पूछा गया है। मतलब जो अच्छे लेवल की चीजें होती हैं, जो एडवांस मैथमेटिक्स के पार्ट होते हैं, जो आपके पाठ्यक्रम में अगर दिए भी गए हैं तो बहुत सीमित तौर पर दिए जाते हैं, लेकिन उसके हाई लेवल के प्रश्नों की डिमांड आपकी परीक्षाओं में आजकल होने लगी है, क्योंकि चैलेंज बड़ा है, बड़ी परीक्षा है, ज्यादा अभ्यर्थी हैं, जाहिर सी बात है इसकी टेक्निकलिटी, इसकी टफनेस के चांसेस बढ़ जाएंगे। सही तरह से चीजों को समझिए। आप पाठ्यक्रम की बात करिए, क्योंकि हम गणित पर इसमें भी बढ़ेंगे। गणित का वही सिस्टम जो आपको मैंने पेपर वन के लिए डिस्कस किया वही यहाँ पर भी देखेंगे। बस चीजों को अगर जाएं तो जोड़ना घटाना और इसमें भी वही चीजें बनकर आई, मासा इसमें भी बनकर आया। मैंने कहा पाठ्यक्रम लगभग लगभग वही होता है, बहुत ज्यादा चीजें यहाँ पर उसमें अलग नहीं होती। जैसे इसमें देखिए दशमलव को इन्वॉल्व किया, मैं जब पढ़ाऊंगा तो एक साथ चीजों को लेकर चलूंगा। मैंने कहा कि अधिकतर लोग दोनों पेपर के लिए अप्लाई करते हैं तो जरूरत उनको उसी तरफ से है। मतलब पेपर वन से मैं शुरू करूंगा, पेपर वन पे एंड करूंगा, यही स्ट्रेटजी हमारी होगी पढ़ने के दौरान, पढ़ाने के दौरान। आपको क्वेश्चन का लेवल शुरू में छोटा नजर आएगा, बड़ा होगा, बड़ा होगा, बड़ा होगा और अंतिम में आपके मेन लेवल तक पहुंच जाएगा। आप इस चीज को क्लास में अनुभव करेंगे। सब कुछ लगभग लगभग वही है, केवल लेवल की बात है, केवल लेवल की बात है। अगर आप पूरा सिलेबस मैच करा डालें, पूरा सिलेबस आपको वही नजर आएगा, सब कुछ वही लगभग लगभग आपको फील कराएगा, वही सब कुछ आपके पास यहाँ पर भी नजर आएगा। तो सिलेबस में ज्यादा फर्क आपको नहीं दिखेगा, बस उनके लेवल की बात किया जाए। जैसे कि मैंने आपको अभी सिलेबस दिखाया, इसमें कहीं भी त्रिकोणमिति का जिक्र नहीं है, कहीं भी आपको कॉम्प्लेक्स नंबर का जिक्र नहीं है, सेट थ्योरी का जिक्र नहीं है, कहीं भी आपके सामने कोऑर्डिनेट का जिक्र नहीं, लेकिन इनसे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। मेरा यही बताने का उद्देश्य है। हम लोग जब भी किसी भी परीक्षा के लिए बैचेस का प्लान करते हैं तो उसके लिए जो होमवर्क करते हैं, जो मतलब स्ट्रैटेजी बनाते हैं, जो प्लानिंग रेडी करते हैं, वो प्लानिंग उस बैच को लेकर के पूरी तरह से केंद्रित होती है। ये बात कहने की नहीं, अंजाम देने की बात है। इसको हम लोगों ने किया है। हम आज पहली बार ऐसा नहीं कर रहे हैं। आपने चीजों को विगत कई वर्षों में इन चीज को अनुभव किया होगा, देखा होगा। यहाँ पर इसी चीज को बार-बार रिप्रेजेंट करने की जरूरत होती है, क्योंकि हम वो चीज करते हैं और वो चीज आपके सामने एक्सप्लेन करते हैं, और आप में जो हमसे नए जुड़ते हैं इस चीज को बाद में अनुभव करके अपने जो हम विचार होते हैं, जो अपने व्यूज होते हैं, उसको हमसे साझा करते हैं, और हमको उसी चीज से यहाँ पर अनुभव प्राप्त होता है, उसी चीज से हमको ये समझ में आता है कि हमने अच्छा किया था, और उसी चीज को हम बार-बार आपके सामने दोहराते भी हैं। अब अगर आप बात करते हैं जब आप हमसे ज्वाइन होते हैं बैचेस में, हम जो सिलेबस है वो तो ठीक है, पढ़ाने के दौरान हमारी रणनीति क्या रहेगी, पढ़ाने के दौरान जो एक जनरल रणनीति एक टीचर की होनी चाहिए वही लगभग लगभग हमारी भी रहेगी। हम भी कुछ नया नहीं कर देंगे, लेकिन उस दौरान हम अपने पैटर्न को किस तरह से आपके सामने अंजाम देंगे, आपकी कक्षा में आपके साथ न्याय करने के लिए हम जो प्रोवाइड करेंगे अपनी तरफ से as a teacher, as a system, वो आपको क्या प्रोवाइड करेंगे। हम और हम रेगुलर लाइव क्लासेस, हम और हमारा सिस्टम रेगुलर लाइव क्लासेस, जो बहुत बड़ी बात होती है। आप इस चीज को बहुत ही कम लेवल पर अनुभव करते होंगे। हमारा संस्थान एक ऐसा संस्थान है जो रेगुलर लाइव क्लासेस प्रोवाइड करता है, अर्थात आप हमसे डायरेक्टली और लाइव अटैच्ड होते हैं क्लास में, और हम इस बात को एक्सेप्ट करते हैं और इस पर हम प्राउड फील करते हैं कि हम आपसे रेगुलर लाइव रूप से अटैच्ड होते हैं। हमारा जो भी शेड्यूल होता है वो शेड्यूल आपको ऑथेंटिक रूप से दिया जाता है और हम उस शेड्यूल पर अपने वर्किंग के साथ न्याय करने की कोशिश करते हैं। हम आपको डेली लाइव क्लासेस प्रोवाइड करते हैं जो कि एक शेड्यूल के तहत होता है, जो आपको पहले से आपकी बैच में अपडेट कर दिया जाता है। उसी समय टीचर आपके सामने लाइव होता है और अपने सब्जेक्ट्स को आपके लिए रिप्रेजेंट करता है, और आप भी ऑफलाइन की तरह उस सब्जेक्ट्स में अपना कमांड हासिल करते हैं और आराम से पढ़ते हैं। यहाँ पर आप अपने आने जाने का समय बचाते हैं, अपने पैसे को भी बचाते हैं और अच्छा कंसंट्रेशन बनाकर पढ़ाई करते हैं, फालतू के समय को जाया नहीं करते हैं। कॉन्सेप्ट प्लस प्रैक्टिस जो हम लोग पढ़ाने का जो हमारा तरीका होगा, मैं अपने विषय के साथ और भी टीचर्स की जो स्ट्रैटेजी है वो भी मैं आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ। अकेले मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सबकी थ्रू आपके, आ, सबकी बातें आप अपने थ्रू आपके सामने रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। तो मैं यहाँ पर जैसा भी हमारा सिस्टम है, क्लास में ही आपको कॉन्सेप्ट के साथ साथ प्रैक्टिस का भी लेवल हमारा रहेगा। आगे जो भी हम लोग यहाँ पर सिलेबस के दौरान आपको हैंड रिटन नोट्स की बात होती है, जैसे आप देखते हैं कुछ लोगों को प्रॉब्लम होती है लाइव क्लासेस में नोट्स बनाने की, तो हम लोग अपने क्लास के ही नोट्स को आपको प्रोवाइड करते हैं। कुछ लोग क्योंकि बाद में देखते हैं, कुछ लोग पहले देखते हैं, उनको लगता है कि हमारे, हमारे पास, हमारे पास जैसा सर पढ़ा रहे हैं उसका वैसा ही नोट्स होना चाहिए। तो चैप्टर वाइज जो नोट्स आपको पीडीएफ के फॉर्म में आपकी बैच में दिए जाते हैं, जो पूरी तरह से क्लास बेस ही पैटर्न होता है, जैसा क्लास में पढ़ाया जाता है उसी सीक्वेंस को वहां पर फॉलोअप कराया जाता है, उसी पैटर्न पर बेस्ड होता है। हालांकि हम सजेस्ट भी करते हैं कि आप लोग सेल्फ नोट्स बनाएं, अपने शब्दों में चीजों को लिखें, अपनी क्वेरी को इंडिकेट करें, वो सबसे बेस्ट होता है। लेकिन फिर भी हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत आपको हैंड रिटन नोट्स प्रोवाइड करते हैं। क्लास प्रैक्टिस शीट जो जनरली किसी भी टॉपिक को पढ़ाने के दौरान उस टॉपिक से संबंधित जो भी अभ्यास हो सकता है, जो क्लास में कराने की जिसकी आवश्यकता होती है, वो हम आपको पहले से ही प्रोवाइड कर देते हैं, जिससे कि आप उसको रिलेट कर सकें और प्रैक्टिस में अपने आप को इन्वॉल्व कर सकें। कंप्लीट प्रैक्टिस शीट होती है जब कोई चैप्टर फाइनल कंप्लीट हो जाता है तो उसके जितने भी टाइप्स होते हैं उन सबको मिला करके एक कंप्लीट प्रैक्टिस शीट आपको प्रॉपर प्रैक्टिस के लिए, जो कि आपकी परीक्षा पर पूरी तरह से केंद्रित होती है, उसको आपको ऑफर किया जाता है, उसको दिया जाता है, जहां से आप पूरे कॉन्सेप्ट को सीख पाते हैं, अपने परीक्षा के प्रश्नों को रिलेट कर पाते हैं और सही तरह से सब्जेक्ट्स पर अच्छा कमांड बना पाते हैं।
क्लास टेस्ट को हम लोग यहाँ पर इसलिए जरूरी रखते हैं क्योंकि इससे आप अपने को एक्सपीरियंस कर सकते हैं, अपनी क्षमता का सही ऑब्जर्वेशन कर सकते हैं। एक निर्धारित समय में आपको ये टेस्ट फेस करना होता है, आप उस टेस्ट की रिपोर्ट को हमसे साझा करते हैं, हम उस पर एक प्रोग्रेस रिपोर्ट बनाते हैं, जनरेट करते हैं, जो मैंने यहाँ पर लास्ट में लिखा है प्रोग्रेस रिपोर्ट। हम उस पर एक प्रोग्रेस रिपोर्ट बनाते हैं और आपसे डायरेक्ट कांटेक्ट करते हैं, आपसे डिस्कस करते हैं कि आपके अंदर किस प्रकार के इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है और कैसे आप धीरे-धीरे आप हमसे इससे ज़्यादा और अच्छा कर सकते हैं। और जैसे ही एक दो टेस्ट क्रॉस होता है वह छात्र अच्छा करने लगता है। इस चीज़ को आपने कई लोगों ने अनुभव भी किया होगा। Doubt removal session in chapter या प्रोग्रेस रिपोर्ट या क्लास टेस्ट पर बेस्ड एक जनरेट किया जाता है, एक डेवलप किया जाता है, जो कि हम लोग वीकली या 10 दिन या 15 दिन या जो भी एक सेशन हम लोग यहाँ पर डिस्क्राइब करें, जिसमें तमाम सारे एक साथ प्रॉब्लम, बल्क प्रॉब्लम को लेकर के हम डाउट रिमूवल क्लासेस के रूप में आपको एक क्लासेस सेशन के तौर पर प्रोवाइड करते हैं। टेस्ट सीरीज और मैराथन का जो सेगमेंट होता है वो आफ्टर कंप्लीटिंग द कोर्स होता है, जो एक कंप्लीट पैटर्न प्लेटफॉर्म पर, पब्लिक प्लेटफॉर्म पर आपको ऑफर किया जाता है। जो लोग हमसे नहीं भी जुड़े होते हैं वो भी इस प्रक्रिया में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। हालांकि कुछ चीजें बैच के लिए ही होती है। तो यह चीज, यह जानकारी आपको थी, आपको हम मतलब हमें देनी थी, मतलब यह सिस्टम भी आप ऐसे समझने की कोशिश करिए, यह जो अप्रोच है ये हम एज ए सिस्टम आपको ऑफर करेंगे और मुझे आपसे क्या उम्मीदें रहेंगी ये भी समझने की कोशिश करिए। अब हम आपसे क्या उम्मीद करते हैं इसकी भी जानकारी हमारे लिए देना आवश्यक है। उम्मीद आपसे बस इतनी ही रहती है कि आप पढ़ने को बड़ी ईमानदारी से लीजिए। जो एक जनरल बात होती है, लगभग सारे अध्यापक आपको इस चीज़ को समझाते हैं, क्योंकि आप हमसे वर्चुअल मीडियम से जुड़े होते हैं तो थोड़ा सा पेशेंस और धैर्य रखने की भी आवश्यकता होती है। कभी कभार कुछ ऊंच नीच, खराबी, अच्छाई बुराई हो जाए तो आप सिस्टम के साथ रहते हैं। ये सबसे बड़ी आपकी जरूरतें होती है जो हम आपसे उम्मीद करते हैं। साथ ही साथ डिसिप्लिन रहना, अनुशासन का सही तरह से पालन करना, मतलब जब भी आप क्लास लें तो क्लास को जैसा एक सिस्टम होता है उसी प्रकार से लें। जैसे आप किसी ऑफलाइन क्लास को अगर करते हैं तो आप उस क्लास में क्लास टीचर के जाने से पहले या उसके आसपास ही क्लास में एंट्री कर जाते हैं और जब तक वो लेक्चर चलता है तब तक आपको बैठे रहना होता है। यहाँ पर आपको सेल्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी होगी, क्योंकि यहाँ पर ऑन ऑफ करने की जो मोड होता है वो आपके पास होता है। आपकी डिवाइस, आपका टैबलेट, आपका मोबाइल फोन आपके हाथ में रहता है। जब मन के लेक्चर में एंट्री की है, जब बाहर निकल गए। लाइव क्लास अगर आप कर रहे हैं, खास करके मैथ विषय की मैं बता रहा हूं, तो आपको मैं आपसे यही उम्मीद करूंगा कि क्लास शुरू होते ही क्लास में एंटर करें और क्लास के एंडिंग पे क्लास से बाहर निकलें। कभी-कभी ऐसी सिचुएशंस आती है, मैंने इस चीज को देखा है कि क्लास के बीच में कोई छात्र आया, जैसे क्लास चल रही है, 20-25 मिनट की क्लास चल रही है, कोई क्वेश्चन हम बीच में सॉल्व कर रहे हैं, उस दौरान कोई एंट्री किया और उसने समझने की कोशिश करी, उस समय तो कोई भी व्यक्ति हो नहीं समझ पाएगा अगर उसने चीजों को पहले नहीं पढ़ा है। तो वहां पर एक इंटरप्शन जनरेट होता है। ये वर्चुअल मीडियम है, यहाँ पर सबके सपोर्ट से चीजें चलती हैं। इसलिए मैं आप सबसे यही कहूंगा कि क्लास के दौरान आपको पंचुअल टाइम पर फोकस करने की जरूरत होती है, पंचुअलिटी दिखाने की आवश्यकता होती है। तो एकदम से अपने आप को केंद्रित करके बैठने पर जब आप बैठते हैं, सही से समय का उपयोग करते हैं, कॉन्सेप्ट को सीखने की कोशिश करते हैं, आप 100% आप अच्छा कर पाते हैं। डिसिप्लिन बहुत आवश्यक है।
अनुशासन की बहुत आवश्यकता होती है। फालतू की कमेंटबाजी में ना फंसना, फालतू के डिस्कशन में ना फंसना, अपने पढ़ाई के प्रति केवल अपना ओरिएंटेशन बना के रखना ही आपका सबसे बड़ा उद्देश्य यहाँ पर लाइव क्लासेस के माध्यम से होना चाहिए। जो आप लोग यहाँ पर जब हमसे जुड़ेंगे तो इस चीज़ को आप फील करेंगे और उसको हम लाइव क्लास में आपको समझाएंगे भी। संस्थान ने जो बैच प्लान की है, इस बैच का उद्देश्य 130 से अधिक अंकों को अर्जित कराना है और हमारा उद्देश्य यही रहेगा कि हम अपने उस कदम में, उस गोल में, वो लक्ष्य में हम जरूर सफल होंगे। यह लक्ष्य या सफलता हमारे अकेले के बस की नहीं है, इसमें हम सभी, आप सभी के साथ, आपके सहयोग के साथ ही हम सब कुछ कर सकते हैं। तो मैं आप सभी से उसी सहयोग की उम्मीद करता हूं। मैं आपसे फिर से एक बार आपसे यही रिक्वेस्ट करता हूं, आपको फिर से एक सजेशन देना चाहता हूं कि अगर आपने 2021 में UPTET क्वालिफाई करने का सोचा है, क्योंकि सुपर टेट के बाद वैकेंसीज निश्चित हैं जो आएंगी, अगर आपने अपने आप को निश्चित किया है कि आप ज़रूर एक टीचर बनना चाहते हैं तो आपके पास एक बढ़िया अवसर है, बढ़िया समय है। आप घर बैठे ऑनलाइन मोड पर प्रॉपर वे में पढ़ाई कर सकते हैं बिना किसी डिस्टर्बेंस के, कम फीस में, सही डिसिप्लिन के साथ, सही अनुशासन में, सही रेगुलरिटी में आप प्रॉपर पढ़ाई कर सकते हैं। संस्थान टारगेट विथ alok हमेशा इस चीज़ के लिए कमिटेड रहा है, हमेशा इस चीज़ के लिए तटस्थ रहा है और उसने जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज ली हैं उसको हमेशा से निभाया है। इस बात को आप सभी लोग समझ सकते हैं। मैं ज़्यादा आपका समय नहीं लूँगा। अपने पाठ्यक्रम को लेकर के मैं नेक्स्ट सेशन आपके सामने जल्द से जल्द लेकर आऊँगा, जहां पर मैं पढ़ाने की प्रक्रिया पर काम करना शुरू करूंगा। आज तो मैंने कोई पढ़ाई लिखाई की बात नहीं की, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि आपके लिए सेशन इंपॉर्टेंट रहा होगा और आपने इन चीज़ों को समझा होगा। हम लोग अगले सेशन में पढ़ाई लिखाई संबंधित बातें करना शुरू करेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you so much. धन्यवाद।